नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। History NTA UGC NET JRF part 288 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, निम्नलिखित में से कौन सा रथ सबसे छोटा रथ है? तो कौन सा रथ जो है सबसे छोटा रथ है? तो वह है द्रौपदी का रथ। आंसर होगा ए, द्रौपदी का रथ। और ये देखिए जो रथ है पल्लवकालीन जो है मामल्ल शैली में बने रथ हैं, जो एकाश मंदिरों में द्रौपदी का रथ सबसे छोटा है। इसमें जो है किसी प्रकार का अलंकरण भी नहीं मिलता है और यह सिंह तथा हाथी जैसे पशुओं के आधार पर टिका है द्रौपदी रथ। क्वेश्चन नंबर दो है, मामल्लपुरम में रथ स्मारकों के निर्माण के लिए निम्नलिखित में से कौन उत्तरदायी थे? तो कौन उत्तरदायी थे? तो ये उत्तरदायी थे जिनका नाम है पल्लव राजवंश। पल्लव राजवंश है, अगर शासक का नाम पूछता है तो नरसिंह वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्न मंदिरों को निम्न मंदिरों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए, नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसमें सबसे पहले आएगा सप्त पैगोडा का मंदिर। सप्त पैगोडा ये मामल्ल शैली का है, 640 से 674 ईस्वी में बना था ये। इसके बाद आएगा गैंगे कोड चोलपुरम, गैंगे कोड चोलपुरम ये राजराज प्रथम के समय में मंदिर बना था। और इसके बाद आएगा बृहदेश्वर मंदिर। तो बृहदेश्वर मंदिर जो है राजराज प्रथम के समय बना था ये बृहदेश्वर मंदिर। और गैंगे चोलपुरम ये राजेंद्र प्रथम है, इसको हम बताए थे राजराज प्रथम, ये राजेंद्र प्रथम है। और ये जो है राजराज प्रथम है। और सप्त पैगोडा जो है मामल्ल शैली का बना है ये। और सबसे लास्ट में जो है महाबलीपुरम का तटीय मंदिर है सबसे लास्ट में, तो इसका आंसर डी क्रम से होगा। क्वेश्चन नंबर चार है सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। एक तरफ स्थान एक तरफ स्मारक है। एलिफेंटा, तो एलिफेंटा जो है ये क्या है? गुफा है। श्रवणबेलगोला, तो श्रवणबेलगोला क्या है? ये मूर्ति है, मूर्ति से संबंधित है। और खजुराहो क्या है? मंदिर है। सांची क्या है? स्तूप है। यानी कि इसका आंसर बी सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर पाँच है सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको भी सुमेलित करते हैं। एक तरफ ऐतिहासिक स्थल दिया है, एक तरफ राज्य दिया है। भीमबेटका कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में। तो भीमबेटका मध्य प्रदेश में है, चित्रकला के लिए जाना जाता है, शैल चित्रकला के लिए। शोर टेम्पल, शोर टेम्पल कहाँ पर है? तो ये है तमिलनाडु में। हम्पी, हम्पी कहाँ पर है? तो हम्पी है कर्नाटक में। मानस कहाँ पर है? असम में। यानी कि इसका आंसर हो जाएगा बी सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित जोड़ों में किसका सुमेल है? निम्नलिखित जोड़ों में किसका सुमेल है, यानी कौन सही सुमेलित है पूछ रहा है। एलोरा की गुफाएं शक गलत है, मीनाक्षी का मंदिर पल्लव ये भी गलत है, खजुराहो का मंदिर चंदेल ये सही सुमेलित है, महाबलीपुरम के मंदिर राष्ट्रकूट ये भी गलत है, यानी सी इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। बैजनाथ धाम ये जो है शिव मंदिर से संबंधित है। सारनाथ ये बुद्ध का शांति एवं प्र-, प्रथम प्रवचन स्थल से संबंधित है। दिलवाड़ा ये जैन मंदिर से है। बद्रीनाथ विष्णु मंदिर से है, यानी कि इसका आंसर ए सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर आठ है सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको भी सुमेलित करते हैं। नालंदा, तो नालंदा जो है एक विश्वविद्यालय है। सारनाथ, तो सारनाथ जो है अशोक स्तंभ है। सांची स्तूप है। कोणार्क का सूर्य मंदिर है, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा बी सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर नौ है, प्राचीन नगर तक्षशिला निम्नलिखित में से किन के बीच स्थित था? तो प्राचीन नगर तक्षशिला जो है किन नदियों के बीच स्थित है ये पूछ रहा है इसमें। तो ये स्थित था सिंधु तथा झेलम नदी के बीच में। क्वेश्चन नंबर दस है, सोनगिरी जहां एक सौ आठ जैन मंदिर बने हुए किसके सन्निकट स्थित है? तो ये स्थित है दतिया जिले में, मध्य प्रदेश का दतिया जिला है, सोनगिरी के नाम से प्रसिद्ध है ये।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? तो ये अवस्थित है कहाँ पर? हम्पी में। हम्पी अभी बताएं आपको कहाँ पर है, ये कर्नाटक में है। यहाँ पर भगवान शिव के नाम अर्पित है इस मंदिर में, जो विरूपाक्ष के नाम से जाने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, नागर द्रविड़ और बेसर है। तो नागर द्रविड़ बेसर क्या है? तो यह जो है भारतीय मंदिर वास्तु की तीन प्रमुख शैलियां हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में पंचायतन शब्द किससे निर्दिष्ट करता है? पंचायतन शब्द किससे निर्दिष्ट करता है? तो ये करता है मंदिर रचना शैली से, मंदिर रचना शैली से। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत के कला और पुरातात्विक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस एक का सबसे पहले निर्माण किया गया था? तो ये सबसे पहले निर्माण किया गया था धौली स्थित शैलीकृत हाथी का। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से किस मंदिर परिसर में एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति है जिसे भारत की प्राचीनता, सॉरी, भारत का विशालतम नंदी मूर्ति माना जाता है? तो कहाँ पर है ये? तो ये है बृहदेश्वर मंदिर। चोल स्थापत्य के नमूने जो है, नमूने जो है बृहदेश्वर मंदिर है। इसका निर्माण जो है राजराज या राजराज प्रथम के काल में हुआ था। क्वेश्चन नंबर सोलह है, नौवीं शताब्दी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा चोल साम्राज्य की नींव डाली गई थी? तो किसके द्वारा चोल साम्राज्य की नींव डाली गई थी नौवीं शताब्दी में? तो ये डाली गई थी विजयालय द्वारा। आंसर होगा सी, विजयालय द्वारा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर निर्मित हुआ था शासनकाल में जो उस समय चोल सम्राट थे। तो ये हुआ था निर्मित राजराज प्रथम के शासन काल में। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, चोलों का राज्य किस क्षेत्र में फैला था? तो चोलों का राज्य फैला था कहाँ तक? कोरोमंडल तट और दक्कन के कुछ भाग तक। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कुशल ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश था। तो कुशल ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश कौन था? तो वो था चोल। आंसर हो जाएगा ए, चोल। क्वेश्चन नंबर बीस है, चोलों के अधीन ग्राम प्रशासन के बहुत से ब्यौरे जिन शिलालेखों में है वे कहाँ है? तो वे है उत्तर मेरू अभिलेख में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, चोल शासकों के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन सा वरियम उद्यान प्रशासन का कार्य देखता था? तो वरियम उद्यान प्रशासन का कार्य देखता था जिसका नाम था टोटवारियम। आंसर होगा सी, टोटवारियम। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा उपयुक्त कथन इसमें सही है। तो पहला इसमें दिया है, चोलों ने पांड्य तथा चेर शासकों को पराजित कर प्रायद्वीपीय भारत पर प्रारंभिक मध्यकालीन समय में अपना प्रभुत्व स्थापित किया था, सही है। दूसरा है, चोलों ने दक्षिण पूर्वी एशिया के शैलेंद्र राज्य के विरुद्ध सैन्य चढ़ाई की तथा कुछ क्षेत्रों को जीता था, ये भी सही है। यानी कि एक और दो इसमें दोनों सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर तेईस है, चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं में देवाकृति प्रायः है। तो देवाकृति प्रायः है तो ये है चतुर्भुज में, चतुर्भुज है ये, आंसर होगा सी, चतुर्भुज। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्नलिखित में से किसको दक्षिण भारत के विशेषकर चोल युग के स्थापत्यों की विश्व में श्रेष्ठतम प्रतिमा रचना माना जाता है? ये माना जाता है नटराज को। आंसर होगा बी, नटराज को। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, चोल शासकों के समय में बनी हुई प्रतिमाओं में सबसे अधिक विख्यात हुई, तो सबसे अधिक विख्यात हुई थी तो वो था नटराज शिव की कांसे की प्रतिमाएं। आंसर होगा डी, नटराज शिव की कांसे की प्रतिमाएं। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।